नमस्कार साथियों तो आप सभी के लिए काफ़ी बड़ी खुशखबरी यहाँ पर निकल कर आ रही है क्योंकि काफ़ी दिनों बाद मध्य प्रदेश कर्मचारी चयन मंडल में एक नई वैकेंसी आ गई है। तो दोस्तों यहाँ पे किसकी भर्ती है, कब से कब तक फॉर्म डलेंगे, क्या योग्यता रहेगी, पूरी डिटेल में बात करेंगे, तो बने रहिएगा इस वीडियो मेरे साथ लास्ट तक। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले मैं बता दूँ, मध्य प्रदेश कर्मचारी चयन मंडल भोपाल की तरफ से समूह तीन Group 3 के अंतर्गत उपयंत्री, सहायक मानचित्रकार, टेक्नीशियन और अन्य समकक्ष पद यानी कि जो इक्विवेलेंट पोस्ट हैं उसके लिए यहाँ पे संयुक्त भर्ती परीक्षा आई है, यानी कि कंबाइंड Recruitment test है Group 3 का, जिसके अंतर्गत आप में जो पोस्ट हैं कौन-कौन सी हैं मैं बता देता हूँ। उपयंत्री, सहायक मानचित्रकार, टेक्नीशियन और इसके अलावा जो भी इसके समकक्ष या इक्विवेलेंट पोस्ट हैं वो सभी के लिए यहाँ पे भर्ती आई है। तो दोस्तों यहाँ पर आप जो एग्ज़ाम फॉर्म है वो 5 अगस्त से लेकर भर पाएंगे 19 अगस्त तक, यानी लगभग 15 दिन आपके फॉर्म इसमें भर पाएंगे और 5 दिन इसमें संशोधन के लिए भी दिए गए हैं। तो दोस्तों इसमें जो फीस है वो पाँच सौ रुपये आपकी जनरल कैटेगरी की लगेगी। इसके अलावा दो सौ पचास रुपये जो अन्य सभी रिजर्व कैटेगरीज हैं उन सभी के लिए लगेगी। अब इसके बाद बात करते हैं दोस्तों, कुछ जो अन्य साठ रुपये और बीस रुपये आपका पोर्टल शुल्क होता है वो आपको देना होगा। इसके अलावा बात कर लेते हैं एग्ज़ाम कब होगा। तो दोस्तों एग्ज़ाम भी आपका नेक्स्ट मंथ ही है, यानी 12 सितंबर को आपका एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएगा और नंबर ऑफ फॉर्म जितने भी भरे जाएंगे उस पर डिपेंड रहेगा कि कितने दिन एग्ज़ाम आपका चलने वाला है। और ये एग्ज़ाम 3 घंटे का होता है और 2 पालियों में कंडक्ट होगा। और पाली का जो टाइम रहेगा यानी शिफ्ट का टाइम 9 से 12 और 2:30 से 5:30 रहेगा। तो दोस्तों इस तरह से आपका Group 3 का एग्ज़ाम कंडक्ट होगा। अब यहाँ पर टोटल पोस्ट कितनी है उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो दोस्तों उसमें क्या-क्या है आपकी योग्यता मानी गई, मांगी गई है उसमें बारे में बात कर लेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले देख सकते हैं दोस्तों, मैं आपको आगे बताऊँ उससे पहले बता दूँ इसका जो प्रश्न पत्र है यानी जो एग्ज़ाम पेपर आने वाला है वो किस तरह से आएगा। दो सेक्शंस में आपका आएगा। एक तो आपका सामान्य ज्ञान, सामान्य हिंदी, सामान्य अंग्रेजी, सामान्य गणित, सामान्य तार्किक योग्यता, सामान्य विज्ञान और सामान्य कंप्यूटर ज्ञान को मिलाकर 100 मार्क्स का पेपर आएगा। और इसके अलावा जो अलग 100 मार्क्स का पेपर है वो आपका संबंधित विषय, यानी कि अगर आप मैकेनिकल से हैं, इलेक्ट्रिकल से इंजीनियर हैं या फिर जिस भी आप जो आपका विषय है उसमें आपने इंजीनियरिंग की है उसके अंतर्गत आपका संबंधित प्रश्न पत्र आएगा। तो इस तरह से 200 मार्क्स का पेपर होगा जो कि आपका 3 घंटे का होगा। अब हम बात कर लेते हैं टोटल पोस्ट यहाँ पे कितनी आई हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों, तो टोटल यहाँ पर दो सौ तिरासी पोस्ट हैं, जिसमें सीधी भर्ती, सीधी भर्ती बैकलॉग और संविदा भर्ती सब मिलाकर दो सौ तिरासी पोस्ट हैं। और सीधी भर्ती की बात करें तो दो सौ छिहत्तर पोस्ट यहाँ पे आई हैं। अब दो सौ छिहत्तर पोस्ट दोस्तों यहाँ पे सभी अलग-अलग कैटेगरी वाइज आई हैं, अलग-अलग जो आपके विभाग हैं उसके अंतर्गत आए हैं। तो इसके लिए अगर आप पूरी डिटेल में वीडियो चाहते हैं तो बता दीजिएगा, मैं आपको सिंगल सिंगल विभाग बार आपको पद कितने आए हैं और क्या योग्यता रहेगी उसके बारे में जानकारी दे दूंगा। अब दोस्तों ये बहुत ही शॉर्ट में हमने आपको लगभग सब जानकारी दे दी है। इसमें आप किसी भी तरह का डाउट, क्वेरी, सजेशन है तो बिल्कुल कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।